नमस्कार and welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। हाल ही में भारत के शिक्षा मंत्री ने एक कमेंट करी है। इन्होंने ये कहा है कि बहुत ज़्यादा मिसलीडिंग प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है डार्विन की थ्योरी को लेकर। डार्विन की जो theory Of Evolution है उसको लेकर प्रोपेगेंडा ये फैलाया जा रहा है इनके हिसाब से कि इंडिया ने इस थ्योरी को अपनी टेक्स्ट बुक से रिमूव कर दिया है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये एक ग्लोबल न्यूज़ आउटलेट है, साइंस बेस्ड। इन लोगों ने ये आर्टिकल छाप दिया, इसकी हेडलाइन लिख दी, scientist in India protest move to drop Darwinian evolution from text books. ये लोग कह रहे हैं कि जी इंडिया की टेक्स्ट बुक से जो Evolution का चैप्टर है रिमूव कर दिया गया, जबकि ये सही नहीं है, it is not true. Even Al Jazeera आप देखोगे इन्होंने मिक्स कर दिया दोनों चीज़ों को कि देखो मुगल्स का चैप्टर हटा दिया, Evolution हटा दिया, इंडिया बड़ा राइट विंग हो गया है। तो अब इस वीडियो में हम जानेंगे कि हुआ क्या है, Theory Of Evolution इंपॉर्टेंट क्यों है, हाल ही में क्या किया गया है इससे रिलेटेड। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, हाल ही में वो कौन सा देश है जिसने चैट जीपीटी के टक्कर में एक राइवल चैटबॉट लॉन्च करने का फैसला किया है? एक्चुअली इसको लॉन्च कर ही दिया है, जिसका नाम है गीगा चैट एआई बॉट। मुझे एक सेकंड के लिए जेन्युइनली लगा कि ये गीगा चैट चैट बॉक्स है, क्योंकि लिटरली जब मैंने इसको गूगल किया था ना तो गूगल ने भी मुझसे पूछा कि क्या आप कहना चाहते हैं गीगा चैट। तो I think missed opportunity है इस कंट्री की, बढ़िया नाम रख सकते थे। मगर यहाँ पे आप बताइए कि giga chat AI chat box किस कंट्री ने लॉन्च किया है। ये है यहाँ पे आपकी option, USA, North Korea, Russia या फिर इसराइल। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जाना होगा डार्विन के बारे में। डार्विन एक इंग्लिश साइंटिस्ट थे और इन्होंने 1859 में एक किताब लिखी जिसने ह्यूमन बींग्स पर बड़ा इंपैक्ट डाला। इस किताब का नाम था on the origin of species. ये यहाँ पे आप देख पाओगे किताब, इसमें इन्होंने एक आइडिया प्रपोज किया, एक थ्योरी प्रपोज करी कि शायद स्पीसीज इवॉल्व करते हैं ओवर the year. Species अपने माहौल के हिसाब से, पर्यावरण के हिसाब से वो इवॉल्व करते हैं। Evolution की जो थ्योरी है उसका बेसिस यहाँ पर शेयर किया गया। बाद में डार्विन ने और भी किताबें लिखी, for example the descent of man. इसमें इन्होंने ये भी हिंट किया कि एक इंसान और एक बंदर का सेम एंसेस्टर हो सकता है। और यहीं से आप कह लीजिए हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है कि एक टाइम पर हमारे जो पूर्वज थे वो एप लाइक थे, और एक आप कह लीजिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम आया हिस्ट्री में जब एक नई स्पीसीज शुरू हो गई और इवेंचुअली आज जाकर हमारा Evolution हुआ, आज हम होमोसेपियंस बन पाए। इस सब में ऑफ कोर्स लाखों साल लग गए, बट आज के समय आप देखोगे ज़्यादातर साइंटिफिक कम्युनिटी डार्विन की जो थ्योरी है, द theory of evolution, इसे एक्सेप्ट करती है। ये साइंटिफिकली इनको लगता है कि हाँ ये जो थ्योरी है it makes sense. मगर इनिशियली जब ये थ्योरी सामने आई थी ना 1859 में, आप इमेजिन करके देखो उस वक्त जो रिलीजियस लोग थे, जो स्कूल्स में पढ़ते थे कि सबसे पहले गॉड ने एडम और ईव को बनाया, उससे फिर ह्यूमन रेस आगे बढ़ी, उनके लिए कितना शॉकिंग लगा होगा कि जब डार्विन ने यह प्रपोज कर दिया कि ह्यूमंस और एप्स का एक टाइम पे आकर एक सेम एंसेस्टर हुआ करता था। तो तो डार्विन की जो थ्योरी थी वो ज़्यादातर Christian countries, Islamic countries, Jewish country तो खैर एक ही है इसराइल, वहाँ पर इनिशियली शुरुआत में इतनी आसानी से एक्सेप्ट नहीं करी गई, मगर धीरे धीरे जब साइंटिस्ट ने इसे प्रमोट किया तो इवेंचुअली दुनिया भर में ये थ्योरी एक्सेप्ट कर ली गई। हालांकि मैं ये कहूँगा कई देश हैं जहाँ पर आज भी Theory Of Evolution नहीं पढ़ाई जाती। ना अगर हम एक सर्वे देखें जो प्यू ने किया था 2009 में कि कौन से रिलीजन के लोग डार्विन की थ्योरी को आसानी से एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो हिंदूज और बुद्धिस्ट टॉप पे थे, दोनों 81%, 80% हिंदू ज़्यादातर आराम से एक्सेप्ट कर लेते हैं डार्विन की थ्योरी को कि हाँ बिल्कुल एवोल्यूशन हुआ होगा, एक टाइम पे आकर ह्यूमंस और एप्स का एक सिंगल एंसेस्टर रहा होगा। मगर जैसे जैसे आप नीचे जाओगे, क्रिश्चियनिटी की जो वेरियस सेक्ट्स हैं उनको आप देखोगे, मॉर्मोन क्रिश्चियनिटी के जो वेरियस सेक्ट्स हैं उनको आप देखोगे, मुस्लिम पॉपुलेशन को आप देखोगे, वैसे वैसे Theory Of Evolution पे जो बिलीफ है आपको कम मिलेगा। और आज भी हम देखते हैं कई इस्लामिक कंट्रीज में जो Theory Of Evolution है बिल्कुल बैंड है। टर्की ने 2017 में एर्दोआन के under theory of evolution ban कर दी थी अपने सरकारी स्कूल्स में। ये काम पाकिस्तान बहुत लंबे समय से करता आया है। पाकिस्तान और टर्की जैसे जो देश है यहाँ पर ये लोग फोकस करते हैं क्रिएशनिज्म की थ्योरी पर, और सेम चीजें आपको मिलेगी यूएसए की कई स्टेट्स में। यूएसए में भी कई स्टेट्स हैं, कई इलाके हैं, वहां पर क्रिश्चियन कंजर्वेटिव रहते हैं, वो लोग Theory Of Evolution नहीं पढ़ाते। और आप लोग समझ सकते हैं कि यूरोप में ना Theory Of Evolution को एक्सेप्ट करवाने में कितनी मेहनत लगी होगी। इनिशियली यूरोप में भी कई देश थे जो Theory Of Evolution को नहीं मानते थे। तो आप कह लीजिए दुनिया भर में ना साइंटिस्ट बड़ा सेंसिटिव रहते हैं Theory Of Evolution को लेकर। जब भी एक देश ये कहता है, जैसे टर्की ने कहा था 2017 में कि जी हम Theory Of Evolution को बैन कर देंगे अपने देश में, किताबों में बैन कर देंगे, तो साइंटिफिक कम्युनिटी के कान खड़े हो जाते हैं कि अब ये देश ना साइंटिफिक सोच से दूर जा रहा है, अब ये रिलीजन की तरफ जरा बढ़ रहा है। और इसलिए हाल ही में जब NCERT ने चेंजेस किए तो 1800 साइंटिस्ट ने एक ओपन लेटर लिखा और ये कहा कि प्लीज स्टूडेंट्स को आप Theory Of Evolution पढ़ाइए। ना यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि NCERT ने किया क्या है। नंबर वन बात, NCERT ने Theory Of Evolution को किताबों से हटाया नहीं है। आज के समय आपको पता होगा कि एक रैशनलाइजेशन का प्रोसेस चल रहा है। जो टॉपिक्स, जो सब्जेक्ट्स लगातार रिपीट किए जाते हैं हर क्लास में, उनको कम किया जा रहा है। कई बार यह देखा जाता है कि एक टॉपिक होगा, ये दसवीं में भी आएगा, फिर बारहवीं में भी आएगा, उससे पहले भी आएगा, तो जब टॉपिक्स बार बार रिपीट हो रहे हैं तो बच्चों पे उससे एडेड प्रेशर आता है। अब Theory Of Evolution के बारे में मैं आपको बताऊं तो जो क्लास टेन की बुक है NCERT की, वहां पे इसका चैप्टर हुआ करता था। मगर बाद में अगर मान लो कोई बच्चा है वो साइंस स्ट्रीम चूज करता है, वो बायोलॉजी पढ़ता है बारहवीं कक्षा में, तो फिर से वो Theory Of Evolution पढ़ेगा। तो यहाँ पर NCERT ने सिंपली क्या किया है कि टेंथ क्लास से एवोल्यूशन का पोर्शन थोड़ा रिड्यूस कर दिया है और अब ज़्यादा फोकस किया जाएगा Theory Of Evolution पर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। नाउ साइंटिस्ट का यहाँ पर यह कहना है इसे कम कक्षा के बच्चों को भी अच्छे से पढ़ाना चाहिए, Theory Of Evolution उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये देखिए एक डिबेट का इशू हो सकता है कि आप किस कक्षा में Theory Of Evolution पढ़ाना चाहते हो, आपको क्या लगता है कि Theory Of Evolution कब पढ़ानी चाहिए। तो ये डिबेट बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह देना कि हमने टेक्स्ट बुक से जो Theory Of Evolution है ये हटा दी है, ये बिल्कुल गलत होगा। जो टर्की ने किया था 2017 में, हम उस रास्ते में नहीं जा रहे। और आज भी आप सर्वे करवा लो, इंडिया में ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं, मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स, वो आराम से कहेंगे कि हम Theory Of Evolution के जो बेसिक सिद्धांत हैं मानते हैं, ठीक है, ऐसा हुआ होगा, इट सीम्स प्लॉजिबल। और इसीलिए एजुकेशन मिनिस्टर ने यह कहा है कि बहुत सारा मिसलीडिंग प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है इंडिया के इस मूव को लेकर। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप यहां पर समझ गए होंगे कि इशू क्या है और आलोचना इस निर्णय की क्यों की जा रही है। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पर कि किस कंट्री ने लॉन्च किया है चैट जीपीटी का rival Giga Chat AI chat box. जितनी बार पढ़ता हूं ना उतना गीगा चैट बिल्कुल आराम से टंग में आता है। Missed opportunity by which country? By Russia. Russia देखिए आज के समय बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिस कर रहा है, ये भी एक और मिस चांस है इनके पास। ये नाम रख देते तो काफ़ी लोग इसको यूज़ भी करना पसंद करते। खैर अभी के लिए याद रखिएगा, गीगा चैट बॉट ये चैट जीपीटी के टक्कर में इन्होंने बनाया है। Make sure to remember this. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy की जो 25% डिस्काउंट सेल थी, जिसमें टोटल डिस्काउंट वैसे आपको मिलता है 50% का, ये डिस्काउंट एक्सटेंड कर दिया जा चुका है इस महीने के एंड तक। बहुत सी डिमांड आ रही थी और कई बच्चे परचेज करना चाहते हैं ये कोर्स, तो ये जो डिस्काउंट है एक्सटेंड हो चुका है इस मंथ के एंड तक। तो फॉर एग्जांपल लेट्स से आप परचेज करना चाहते हैं upsc का कॉम्बो कोर्स, तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा upsc CSE GS plus optional, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे ये कॉम्बो कोर्स, जिसके जरिए आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज और आपको फ्लैट 50% का डिस्काउंट मिलेगा। और ये डिस्काउंट अवेल करने के लिए कोड यहाँ पर डालिएगा PD10 और अपने आप प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money, so use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.